हाई गाईज, वलकुम बाग तू माई चानल, हाउ यू गाईज दूएंग, लास्ट वीक मैंने कम्यूनिटी पे एक पोस्ट डाला था, एक बारा खुद ही देख लीजे, पोस्ट पे 7.7 थाउजन लाइक और 747 कॉमेंट्ट, दोनों टॉप कॉमेंट्स की सारी बाते सनलाइट में बहुत ज़्यादे रहने से हमारी बोडी स्टन हो जाती है, सनलाइट हमारी सबसे बाहरी स्किन की लेयर को डामेज करता है, सबसे कॉमन एरियाज ऑफ टैनिंग है हमारा नेक, बाक साइड ऑफ आर नेक, हमारे हाथ, पैर, एल्बोस, और फकॉर्स फेस, क्यू स्क्रीन पे में योटादा के हमारा पहला इंग्रीडियन्ट है बेसन, बेसन होता है, ग्रेट क्लेंजर इस से हमारी सकिन क्लियर होती है, इसमें कई सारे अधियन्ग का अटा, अगर आपके पास चावल का अटा नहीं है, तो आप चावल को फाइनली क्रश कर सकते हैं, इसके साथ साथ यह ओलीनेस को भी रिडियूस करता है फॉर्थ इंग्रीडियन्ट है लेमन में होता है वाइटमिन सी जो कि हमारी स्किन को लाइटिन करता है एक चोटी सी टिप लेमन को हमेशा कम कॉंटिटी में यूज करें और सनलाइट में जाना बिलकुल अवोइड करें अब मैं यूज करने जा रही हूँ वाइल टर्मरिक फ्रॉम अल्स गुड्निस जो भी मुझे फॉलो करते आ रहे हैं उन सभी को पता है मेरा फेवरिट होम रेमिडी क्या है गर आपको भी पता है तो उसे कॉमेंस में ज़रूर बताना हल्दी में होती है हीलिंग प्रॉपर भी नहीं होने चाहिए कि वो स्किन को डामेज कर देंगे एक क्विक डिस्क्लीमर आप अपने हिसाब से बनाए यह स्क्रब थोड़ा थिक होगा तो मैसी भी होने वाला है I am gonna focus this scrub on my elbows, feet क्योंकि यह मेरे area सबसे ज़ादा टान होते हैं आप इस scrub को अपने हाथों पे ऐसे easily लगा सकते हैं इस गुनो भी very messy ही तो आप make sure करें कि आप stink के आसपास ही हो अच्छे से scrub लगाने के बाद हमें 15-20 minutes इसका dry होने का wait करना है अब हम इसको gently exfoliate करेंगे इसे directly wash नहीं करना है इसे exfoliate करना है gentle circular motion में हमें धीरे धीरे इसे अपनी skin में scrub करना है Do you see the difference? इन बहुत बड़ा difference आपको अचानक से नहीं नजर आएगा I'm sure अगर आप ये remedy यूज़ करेंगे धीरे धीरे आपके tanning fade हो जाएगा So मैंने अपने left hand पे इस scrub यूज़ किया था camera पे बहुत जादा नहीं visible है but I could easily make out the difference मुझे ये home remedy बहुत पसंद है and I'm sure you're gonna love it too remedy तो यूज़ हो गया हम यूज़ करेंगे aloe vera gel आप चाहें तो कोई भी नरिशिंग क्रीम यूज़ कर सकते हैं I'm gonna use this one from Good Wipes मुझे ये आज़ बहुत अच्छा लग रहा है basically जिन भी एरियास को आपने scrub किया है तो दाट वो एरियास इरिटेट ना हो जाए हम उनके ओपर एक अच्छी सी generous layer लगाएंगे aloe vera gel की मैंने अपने products purple की website से लिए है in case if you guys are interested I'm gonna be listing everything in the description bar below I hope आपको मेरी video अच्छी लगी do like, share and subscribe to my channel and also comment section में अपनी suggestion share करते रहा करिये until next time, bye guys कर दो